अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं तो ये चैनल आप ही के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल Gyaan plus को और प्रेस कीजिए बेल आइकन इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। हेलो दोस्तों, विज्ञान के टेस्ट नंबर चार में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, आभार। हमने विज्ञान के तीन टेस्ट कर लिए थे सामान्य विज्ञान के। आज हम चौथे टेस्ट की बात करते हैं जिसमें कि करीब चौंतीस क्वेश्चन हैं। इसके बाद हम पाँचवें टेस्ट की बात करेंगे। पिछले तीन टेस्ट हम करा चुके हैं। उम्मीद करते हैं उम्मीद करते हैं कि आपको कुछ उसमें से आपके काम की चीज़ें हुई होंगी। तो देखते हैं टेस्ट नंबर चार के प्रश्न नंबर एक को। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो उत्तर उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब हमेशा काल्पनिक तथा सीधा होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। गोली दर्पण की फोकस दूरी की उसकी वक्रता त्रिज्या की। गोली दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। आगे बढ़ते हैं। हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है या हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा अवतल दर्पण। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। द्रव का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। द्रव का अपेक्षित घनत्व मापा जाता है तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोमीटर में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर। शुद्ध दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा ये लैक्टोमीटर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की ओर। मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा होता है। तो मोटर गाड़ी के सामने उत्तल दर्पण लगा होता है चालक के सामने। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक होता है। फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक उत्तल लेंस होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। पानी में हवा का बुलबुला किस तरह का कार्य करता है? तो पानी में हवा का बुलबुला आपका अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। वायुमंडल की आर्द्रता किसमें मापी जाती है? वायुमंडल की आर्द्रता हाइग्रोमीटर में मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। भूकंप मापी यंत्र है। भूकंप मापी यंत्र ये सिस्मोग्राफ है। आगे बढ़ते हैं। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? तो ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। मानव रेटिना का प्रतिबिंब होता है। मानव रेटिना का प्रतिबिंब होता है वास्तविक एवं उल्टा होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। जब कोई वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बने हुए प्रतिबिंब की संख्या होती है। जब कोई वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पण के बीच में रखी जाती है तो बने हुए प्रतिबिंब की संख्या अनंत होती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हृदय की गति को सुनने के लिए स्टेथोस्कोप का स्कोप, स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है, जिसे कि आप सामान्य भाषा में आला कहते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। वायुमंडलीय दाब की माप की जाती है तो वायुमंडलीय दाब की माप बैरोमीटर से की जाती है। आगे बढ़ते हैं। सरल सूक्ष्म सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है। सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को लेंस और प्रकाश केंद्र के बीच में रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। वनस्पति तेलों में कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने हेतु किस उत्प्रेरक का काम किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निकिल। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो अमोनिया बनाने के लिए हैबर विधि में लौह चूर्ण का उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है जब वस्तु होती है। तो क्या है? अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है जब वस्तु होती है। तो इसका सही आंसर होगा फोकस और ध्रुव के बीच। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। रक्त का दाब किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? रक्त का दाब आपका स्फिग्मोमैनोमीटर से मापा जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर। ट्रांसफार्मर का क्रोड बनता है। तो ट्रांसफार्मर का को क्रोड नर्म लोहा का बना होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है? ट्रांसफार्मर विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के नियम पर आधारित है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है। तो ट्रांसफार्मर आपका किस लिए प्रयुक्त होता है? तो ट्रांसफार्मर आपका एसी आपका ट्रांसफार्मर किस ट्रांस हाँ ट्रांसफार्मर आपका प्रयुक्त होता है। तो ट्रांसफार्मर आपका एसी वोल्टेज के उपचयन या अपचयन के लिए प्रयुक्त होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं। वीट स्ट्रो हो व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहार किसे किसे मापने में किया जाता है? व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहार किसे मापने में किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका सी, प्रतिरोध को मापने के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। पानी के अंदर ध्वनि सुनने का यंत्र कहलाता है। तो पानी के अंदर ध्वनि सुनने का यंत्र हाइड्रोफोन कहलाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तन होता है। तो लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन आपका विद्युत से यांत्रिक एवं यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा में होता है। ये किताबों में होता है। विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में सीधा होता है, लेकिन ये सीधा नहीं होता है। विद्युत को पहले यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, उसके बाद ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित होता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर। निम्नलिखित में से किस यंत्र में यांत्रिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो इसका सही आंसर होगा डायनमो, यानी कि डी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो इसका सही आंसर होगा विद्युत मोटर करती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है। तो रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन बैटरी में होता है। आगे बढ़ते हैं, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। तो रेक्टिफायर का प्रयोग आपका किया जाता है, रेक्टिफायर का प्रयोग एसी को डीसी में बदलने के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की ओर। ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। तो ट्रांसफार्मर का प्रयोग केवल एसी में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर बढ़ते हैं। टेलीफोन लाइन में प्रवाहित होती है। तो टेलीफोन लाइन में प्रभावित प्रवाहित होती है विद्युत ऊर्जा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, यानी कि आज के सेकंड लास्ट की ओर। तो शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? तो शुष्क सेल में रासायनिक ऊर्जा निहित होती है। क्वेश्चन नंबर आज के अंतिम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कौन सा यंत्र उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में या निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ट्रांसफार्मर उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में तथा निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है। तो आज के लिए साइंस में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम एक और टेस्ट के साथ आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.